हेलो स्टूडेंट्स, हम Mushroom cultivation को डिस्कस कर रहे थे जिसमें हमने फ़ेज़ वन और फ़ेज़ टू प्रोसेस को या फेजेस को डिस्कस किया था। अब उसी फ़ेज़ टू में हम Spawning स्टेज को डिस्कस करते हैं कि what is spawning of mushroom cultivation. तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अच्छा, ये जो Spawning का प्रोसेस है इसमें बेसिकली ये होता है कि जो मशरूम माइसीलिया हम परचेस करते हैं मुख्तलिफ़ कंपनी से, तो उसी मशरूम माइसीलिया को हम कंपोस्ट में इंट्रोड्यूस कर देते हैं या इनोकुलेट कर देते हैं। जिस तरह आप लोग इस इमेज में देख सकते हैं, ये आ, जो है ये spawn, इसको कहते हैं spawn या मशरूम माइसीलिया जो आप लोगों को शॉपर्स में नज़र आ रहे हैं। तो आ, इसको जो है हम फिर कंपोस्ट में अप्लाई करते हैं, कंपोस्ट में इनोकुलेट कर देते हैं। अच्छा, इसको जब हम कंपोस्ट में इनोकुलेट कर देते हैं तो कहते हैं कि इसके लिए some form of carrier needed होती है। मींस के माइसीलिया को हम पहले क्या कर देते हैं, कोट कर देते हैं किसी कैरियर के साथ या मिक्स कर देते हैं उनको। और मोस्टली कहते हैं कि इस कोटिंग के लिए हम व्हीट ब्रान को यूज़ करते हैं, यानी फंगस को हम क्या करते हैं, जो फंगस माइसीलिया है या spawn है उसको हम कोट कर देते हैं व्हीट ब्रान के साथ, तो ये मोस्ट यूज़फुल होता है। और इस तरह जब हम व्हीट ब्रान को हम कोट कर देते हैं तो उसको जो है फिर क्या कर देते हैं, जो हमारे पास कंपोस्ट होता है या जो मीडिया होता है उसमें हम उसको इजीली मिक्सअप कर देते हैं। और ये तकरीबन कोई अबाउट 5 kg spawn जो है या फंगल माइसीलिया जो है ये पर टन आ, हम यूज़ करते हैं कंपोस्ट में। यानी ये तकरीबन कोई 0.5% वेट बाय वेट जो है ये हम यूज़ कर देते हैं। यानी अगर हम वन टन कंपोस्ट यूज़ करते हैं तो उसमें हम 5 kg जो है वो फंगस माइसीलिया या spawn यूज़ करते हैं। अच्छा, इसके बाद जो है जब माइसीलिया जो है हम इसको इनोकुलेट कर देते हैं कंपोस्ट में, तो इनोकुलेशन के बाद ये जो माइसीलिया है या जो मशरूम माइसीलिया है ये फिर क्या कर देते हैं, कंपोस्ट को इन्वेट कर देते हैं। मींस के इनके जो माइसीलिया है या रूट्स हैं वो क्या कर देते हैं, जाके इनोकुलेट या इन्वेट कर देते हैं, कंपोस्ट में ग्रो करना स्टार्ट कर देते हैं उसके बाद। और ये तकरीबन कोई कहते हैं कि 10 टू 14 डेज़ तक जो है ये कंपोस्ट में क्या कर देते हैं, ये इसको हम टाइम देते हैं ताकि वो इसको फिल कर लें। और इनके लिए जो कंपोस्ट टेम्परेचर हम रखते हैं वो 25 डिग्री सी यानी रूम टेम्परेचर हम रखते हैं। तो इसी रूम टेम्परेचर पे यही जो spawn है या जो माइसीलिया है ये टेन टू फोर्टीन डेज तक जो है ये इसमें ग्रो कर देते हैं और उस कंपोस्ट को जो है ये क्या कर देते हैं, फिलअप कर देते हैं। अच्छा, इसके बाद जो माइसीलिया है ये वेजिटेटिवली जो है ये जब ग्रो करते हैं, प्रोपेगेट कर देते हैं, तो इसको हम क्या कह देते हैं, spawn कहते हैं। और यही जो spawn है कहते हैं कि Commercial mushroom फा, फार्मर जो होते हैं तो उनसे जो है ये spawn परचेज किया जाता है। आ, और इसके लिए फिर तकरीबन कोई डोजन ऑफ कंपनीज होती हैं जो यही spawn प्रिपेयर्ड करके आपको पर, आप उनसे परचेस कर देते हैं, यानी वो बेचते हैं हमें ना। तो मल्टीपल जो है वो कंपनीज इसी spawn को आ, या इस माइसीलिया को क्या कर देते हैं, प्रिपेयर्ड कर देते हैं और वो आगे जो हैं फार्मर्स जो उसको ग्रो कर देते हैं या कल्टीवेट करते हैं मशरूम को, वो उनसे ख़रीदते हैं। अच्छा, फेज़ टू के बाद फिर हम फेज़ थ्री पे फेज़ थ्री स्टेज पे आ जाते हैं। तो जो phase T phase three stage है इसमें क्या होते हैं कि जो आ, हमारे पास जो कंपोस्ट है जिसमें हमने spawn को इनोकुलेट किया हुआ है, तो ये कंपोस्ट जो है ये कम्प्लीटली कॉलोनाइज हो जाता है और इसको जो Mushroom mycelium है या spawn है उसको कम्प्लीटली कॉलोनाइज कर देते हैं। अब इस फेज़ में जो है फिर कैसिंग हम करते हैं, यानी एक बार जो है हमने क्या किया फेज़ टू में जो लास्ट पे हम Spawning करते हैं तो हमने माइसीलिया को इनोकुलेट कर दिया कंपोस्ट में। अब उनको हमने इंक्यूबेशन टाइम दे दिया एक ख़ास ड्यूरेशन फोर्टीन डेज तक ना। उसके बाद जो है जब ये ग्रो कर लेते हैं और कम्प्लीटली कॉलोनाइज कर देते हैं उस कंपोस्ट को, तो इसके बाद जो है हम केसिंग करते हैं। अब केसिंग क्या है? केसिंग जो है ये top-dressing होता है, यानी उसी कंपोस्ट के ऊपर जो है हम फिर top-dressing करते हैं जिसमें हमने जो है वो फंगस को या spawn को इनोकुलेट किया हुआ है। तो जब हम ड्रेसिंग करते हैं तो उसके बाद ये जो ड्रेसिंग होती है इसमें ये जो spawn है ये इसी में जो है वो केसिंग में फिर आगे ये केसिंग इसको सपोर्ट करता है, ठीक है। तो इसमें ये नेक फिर बाहर ग्रो कर देते हैं इसी केसिंग से, और ये एक किस्म का उसको एक मैकेनिकल सपोर्ट, ये केसिंग जो है बेसिकली एक मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, इस मशरूम को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है। बाकी ये जो है इसमें इनके लिए न्यूट्रिएंट्स वगैरह नहीं होते, लेकिन ये किस्म का मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं ताकि वो इसमें जो है अपने आप को मजबूती से गाड़े रखे और जो है नीचे कंपोस्ट से न्यूट्रिएंट वगैरह ले और क्या कर ले, ग्रो कर ले। तो ये जो केसिंग है ये कंपोस्ट करता है Field soil पे, यानी इसमें हम क्या करते हैं, Field soil लेते हैं, आ, या इसके अलावा जो है इसके साथ साथ फिर mixture of peat moss. ये जो आप लोगों को नीचे इमेज नज़र आ रहा है, ये जो मॉसेस हैं ये जब डिकम्पोज हो जाते हैं तो इसको फिर इस तरह हम कहते हैं peat moss ना। तो इस Field soil soil के साथ जो है हम peat moss लेते हैं और इसके साथ जो है फिर हम limestone जो है या जो कैल्शियम कार्बोनेट है उसको ग्राउंड करते हैं, मिक्स करते हैं, ठीक है। और तो उसके बाद जो है कहते हैं कि ये जो केसिंग है इसमें न्यूट्रिएंट्स इसके लिए नहीं होते, लेकिन ये एक्ट करता है एज वाटर reservoir, यानी इधर जो है वाटर रिटेन करता है, उनके लिए मॉइस्चर कंटेंट या वाटर और फिजिकल सपोर्ट उनको मिलता है उनके राइजोम्स को, ठीक है। तो इस तरह वो इस पे जो है फिर ग्रो करते हैं। अच्छा, इसके बाद जो है कहते हैं कि ये जो आ, हम कैल्शियम कार्बोनेट हम इसमें यूज़ करते हैं, limestone या चाक जो इसमें हम यूज़ करते हैं, बेसिकली इसका पर्पज़ ये होता है कि ये पीएच को न्यूट्रलाइज रखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर जो है उस एनवायरनमेंट का, उस कंपोस्ट का पीएच जो है वो एसिडिक है, क्योंकि मोस्टली जो है उधर मेटाबॉलिज्म या फर्मेंटेशन वगैरह होती हैं डिकम्पोजिशन के दौरान ना, तो इस उधर जो है मोस्टली एनवायरनमेंट पर एसिडिक होता है, तो हम चाक को या limestone को इस वजह से यूज़ करते हैं कि ये उस पीएच को, कंपोस्ट के पीएच को न्यूट्रलाइज कर ले उनको। आ, अच्छा, तो उसके बाद जो है ये जो मशरूम माइसीलिया है ये इसी केसिंग से जो हो के जो है ये ग्रो करते हैं उसी लेयर से, आ, और आगे जो है ये फिर क्या कर देते हैं, फ्रूटिंग प्रोसेस से पास होते हैं, यानी आगे जो है ये जो उनका कैप है ये फिर आगे जब ज़मीन से उस केसिंग लेयर से बाहर आते हैं ना, ग्रो करते हैं, तो ये जो है फिर फ्रूटिंग बॉडीज़ जो है की फॉर्मेशन करती हैं, यानी आगे फर्दर जो है उसमें स्पोर्स वगैरह बनते हैं, तो फ्रूटिंग बॉडीज़ जो हैं यानी वो फर्दर मैचुरेशन की तरफ जाते हैं, तो आगे फ्रूटिंग प्रोसेस की तरफ ये मूव करते हैं। और कहते हैं कि जब फॉर एग्जांपल हम चाहते हैं कि इसी फ्रूटिंग स्टेज को हम एनकरेज कर लें, ये प्रोसेस को एनकरेज कर लें, तो इसके लिए हमें ये करना होता है कि जो रूम का जो टेम्परेचर होता है उसको हम लो रखते हैं। उसके लिए हम प्रॉपर वेंटिलेशन को मेंटेन करते हैं ताकि फॉर एग्जांपल जो carbon dioxide प्रोड्यूस हो रहा है वो carbon dioxide properly remove हो, उधर से एग्जॉस्ट होना, और फ्रेश एयर जो है उधर फ्रेश एयर सर्कुलेट करता रहे, तो इस तरह carbon dioxide की कंसंट्रेशन उधर क्या होती है, कम होती है। और ये तकरीबन कोई आ, हम इसको less than 0.1% carbon carbon dioxide की कंसंट्रेशन को रखते हैं। तो इस तरह जो है टेम्परेचर भी ड्रॉप डाउन हो जाता है 16 टू 18 डिग्री सी, और carbon dioxide की कंसंट्रेशन भी आ, कम आ, रखते हैं। तो इस तरह जो है ये फिर फ्रूटिंग प्रोसेस इनका मशरूम का फ्रूटिंग प्रोसेस भी स्टार्ट हो जाता है। Okay, thank you so much.